भक्ति और शौर्य के अमर साधक गुरु गोविंद सिंह। उस समय तो गुरु तेग बहादुर गदिन सिंह थे। गुरु नानक देव की तरह यह भी पहुँचे हुए संत थे। बहुत कम बोलते थे, कभी कभी तो कई कई दिन तक मौन रहा करते थे। भगवान का भजन और देश जाति का उद्धार, यही दो चिंतन उनके विषय थे। उन दिनों भारत पर मुसलमानों की राज्य सत्ता थी। हिंदुओं का धर्म और उनके मान सम्मान का बलात् अपहरण किया जाता था। जो जो प्रदेश मुसलमान शासकों के अधीन थे, उनमें हिंदू धर्म और हिंदू देवस्थान सुरक्षित न थे। मुसलमानों के अत्याचार और आतंक से त्रस्त एक बार बहुत से कश्मीरी पंडित गुरु तेग बहादुर के पास आए और निवेदन किया, महाराज, अब तो आतंक और अत्याचार पराकाष्ठा को पार कर गया है। धन लूटा जा रहा है, धर्म भ्रष्ट किया जा रहा है और दिन दहाड़े बहु बेटियों का सम्मान नष्ट किया जा रहा है। हम सब आपकी शरण में आए हैं, कृपया हमारी रक्षा कीजिए। गुरु तेग बहादुर आगंतुकों की करुणा कथा सुनकर गंभीर होकर कुछ सोचने लगे। कुछ क्षण ध्यानावस्थित रहकर उन्होंने आंखें खोली और बोले, अत्याचार का अंत बलिदान द्वारा होता है। समय किसी महान व्यक्ति का बलिदान चाहता है। यदि कोई महान पुरुष देश धर्म की रक्षा में अपना बलिदान दे दे तो निश्चय ही देश में जागरण आ जाए और बलिदान की परंपरा चल पड़े। बलिदान की धारा अनाचार को ठंडा कर देती है। उपाय सुनकर सभी लोग मौन होकर असमंजस में पड़ गए। सोचने लगे, ऐसा महापुरुष कौन हो सकता है जिसका उत्सर्ग देश धर्म की रक्षा में हेतु बन सकता है? धर्म की रक्षा लिए तो कोई सच्चा धर्मात्मा ही बलिवेदी का पुण्य पुष्प बनना चाहिए। गुरु तेग बहादुर ध्यानमग्न थे और अन्य लोग एक दूसरे का मुंह देख रहे थे। तभी गुरु तेग बहादुर के पांच वर्षीय पुत्र गोविंद राय, जो उस समय पिता की सेवा में उपस्थित थे, खड़े हुए और हाथ जोड़कर बोले, पूज्य पिताजी, इस समय आपसे बड़ा महापुरुष और कौन है जो अपना बलिदान देकर देश धर्म की रक्षा कर सके? बालक गोविंद राय की बात सुनकर सभी लोग स्तंभित रह गए। गुरु तेग बहादुर गदगद उठे। उन्होंने पुत्र को उठाकर गले लगा लिया और बोले, गोविंद, मैं तुझसा पुत्र पाकर आज धन्य हो गया। तूने मुझे प्रकाश दिया था, पथ निर्देश दिया, दूसरों के बलिदान का मार्ग बताकर स्वयं एक और बैठा रहना यह एक विडंबना है। समय किसी महात्मा का बलिदान चाहता है। यह कहने के साथ ही मुझे आत्मोत्सर्ग के लिए प्रस्तुत हो जाना चाहिए था। दूसरे को उपदेश देने से पूर्व स्वयं उस पर आचरण करना चाहिए। तुमने मेरा प्रबोधन किया और मुझे मेरे कर्तव्य का बोध बताया। निश्चय तेरा पिता होकर मैं आज धन्य हो गया। इतना कहकर वे उठे और आगंतुकों से बोले, दिल्ली के बादशाह औरंगजेब से जाकर कह दो कि यदि हमारा गुरु मुसलमान हो जाए तो हम सब मुसलमान हो जाएँगे। कश्मीरी पंडित उन्हें प्रणाम करके दिल्ली की ओर रवाना हो गए। गुरु तेग बहादुर का यह उपाय शत प्रतिशत उनके प्राणों के लिए संकट था, पर साथ ही यह भी निश्चित था कि औरंगज़ेब हज़ारों लाखों हिंदुओं को सरलता से मुसलमान बनाने के लिए उन पर अत्याचार करना छोड़कर अपने प्रयत्न गुरु तेग बहादुर तक ही केंद्रित कर देगा। इस प्रकार अपने को संकट में डालकर दूसरों की रक्षा करने का जो उदाहरण गुरु तेग बहादुर ने उपस्थित किया, वह निश्चय ही अनुकरणीय है। पुत्र की एक बात उसके गुणों की परख करके गुरु तेग बहादुर ने अपनी गति उसको सौंप दी और चुने हुए पाँच शिष्यों को लेकर स्थान स्थान पर लोगों को धर्म का उपदेश देते और उसकी रक्षा में मर मिटने का संदेश देते हुए स्वयं ही दिल्ली जा पहुँचे। औरंगज़ेब को उनकी चुनौती पहले ही मिल चुकी थी और अब उनके दिल्ली आने का समाचार भी मिल गया था। वह बड़ा खुश हुआ, सोचा शिकार अपने आप पिंजड़े में आ गया है। प्रायः लोगों मनुष्य के मानसिक अस्तित्व को अपने से तौलने की भूल कर बैठते हैं और उसे अपने जैसा ही मानने लगते हैं। औरंगज़ेब का विचार था, कोई बड़ा लालच अथवा बड़ा भय दिखलाने से गुरु तेग बहादुर विचलित हो जाएँगे और तब उनको धर्म भ्रष्ट कर लाखों करोड़ों हिंदुओं को आसानी से मुसलमान बना लिया जाएगा। किंतु वह क्या जानता था कि जिस महापुरुष ने अकाल पुरुष से तादाम्य स्थापित कर लिया है, जिसने धर्म और जाति की रक्षा के लिए खुशी खुशी सिर में कफन बाँध लिया है और जो तीर्थ यात्रा की भावना से बलिदान के पथ पर चल दिया हो, उसे अपने ध्येय और सिद्धांत से च्युत नहीं किया जा सकता। दिल्ली जाकर गुरु तेग बहादुर ने अपना आसन जमा दिया और धर्म प्रचार करने लगे। औरंगज़ेब एक भद्र पुरुष की भाषा लेकर उनसे मिला और बोला, सुना है आप बड़े दानिश्ता और पहुँचे हुए फकीर हैं। मैं आपका मुरीद होना चाहता हूँ। अगर आप मुसलमान होकर इस्लाम पर ईमान ले आए तो न सिर्फ़ मैं बल्कि मेरी सारी मिलकत आपकी मुरीद हो जाए और तब आप हिंदुस्तान की सल्तनत, उसके तख्त और ताज के मालिक माने जाने लगेंगे। अपनी तरह उसे तोलने के कारण औरंगज़ेब समझ रहा था कि गुरु तेग बहादुर इतनी इज़्ज़त और इतने बड़े रुतबे के लालच में आए बिना न रह सकेंगे। राज्य के लिए अपने बहुत से भाइयों को मारकर बाप को कैद खाने में डाल देने वाला औरंगज़ेब इस बात की कल्पना भी नहीं कर सकता था कि अध्यात्म धन से धनी महात्माओं के लिए उसकी एक तुच्छ सी सल्तनत क्या त्रिलोकी का राज्य भी तृण के समान होता है, जो देश जाति की रक्षा में अपना समर्पण कर चुका है, उसको और किन्हीं बातों से क्या सरोकार?
गुरु तेग बहादुर ने औरंगज़ेब का कथन सुना। जानते तो थे ही कि वह कहाँ से बोल रहा है, उसके इस प्रस्ताव के पीछे कौन सा भाव छिपा हुआ है। वह मुस्कुराए और बोले, बादशाह, मुझे लोभ दिखलाने का प्रयत्न न करें। मैं तो उस एक अकाल पुरुष की आज्ञा का वशवर्ती बंदा हूँ। तू यदि वास्तव में मुरीद होना चाहता है तो ताज और तख्त पर लात मारकर फकीरी ले ले और मेरे पास चला। गुरु की यथार्थ अभिव्यक्ति सुनकर औरंगज़ेब का नकली रंग उतर गया और वह अपने असली रूप में आकर उसी के अनुसार आचरण करने लगा। उसने गुरु के साथ आए शिष्यों को असहनीय यात्रा देकर, यातना देकर मुसलमान बनाना चाहा, किंतु वे वज्र विश्वासी रंच मात्र भी विचलित न हुए। अंत में उसने गुरु तेग बहादुर को बुलवाया और उसके सामने ही उनके प्यारे शिष्य मतीदास आरे से चीरवा कर दो टुकड़े कर दिए और भाई दयालदास को भी तेल के खोलते कढ़ाव में डलवा कर उबलवा दिया और बोला, अगर अब भी आप मेरी बात न मानेंगे तो आपकी आपकी भी यही हालत बनवा दूँगा। गुरु तेग बहादुर ने सब कुछ समभाव से देखा, सुना और उत्तर दिया, औरंगज़ेब, यह कोई बात नहीं है। यह नश्वर शरीर आज तक किसी का नहीं हुआ। किसी न किसी बहाने इसे नष्ट तो होना ही है। धर्म के नाम पर बलिदान हो जाने से बढ़कर इस मानव मिट्टी का और क्या महत्व हो सकता है? तूने इन दोनों को मारकर केवल अपने ऊपर कलंक ही लिया है। आने वाली मानव संतानें जहाँ तेरी इस अमानवता पर थूकेगी, वहाँ इन धर्मवीरों के बलिदान के प्रति नतमस्तक होंगी। तू न जाने किस बात पर गर्व करता है। तेरे ऐसे न जाने कितने संसार में आए और अपना इतिहास बिगाड़ कर चले गए। यदि तू मुझे भी इनके पुण्य पथ पर भेजना चाहता है तो जल्दी कर। यह आत्मा तो अजर अमर है, तू इसका बाल भी बांका नहीं कर सकता। गुरु का गंभीर प्रवचन सुनकर औरंगज़ेब बौखला उठा। उसने तुरंत ही चौराहे पर उनका सिर काटने की आज्ञा दे दी, जिसका पालन चांदनी चौक के बीचों बीच मार्गशीर्ष शुक्ला पंचमी संवत 1732 को दिन खुले उजाले में किया गया। उस समय लाखों लोग उस महान बलिदान को देखने के लिए इकट्ठे हो गए थे। गुरु का सिर शरीर से अलग होते ही जहाँ अत्याचार के पक्षपातियों के हृदय में एक दहशत बैठ गई, उनकी आँखों और आत्मा में एक अंधेरा छा गया, वहाँ धर्म पक्ष वालों को एक आलोक मिला। उनकी आँखों में आँसू और आत्मा में साहस का स्तोत्र लहरा उठा। इसी अंधकार और जन कोलाहल के बीच भाई जीवनदास ने गुरु का सिर उठा लिया और आनंदपुर की ओर चल दिए। बस इसी बलिदान की पृष्ठभूमि से गुरु गोविंद सिंह का महान चरित्र प्रारंभ होता है।
गुरु गोविंद सिंह को पिता का सिर सत्य की साक्षी के समान मिला और साथ ही यह समाचार भी कि औरंगज़ेब ने दिल्ली के समस्त संभ्रांत नागरिकों के अनुरोध करने पर भी गुरु का शरीर देने से इनकार कर दिया और कहा कि ऐसे हठीले आदमी की लाश न दफनाई जाएगी और न जलाई जाएगी, यह यूँ ही चौराहे पर पड़ी पड़ी सड़ने के लिए छोड़ दी जाएगी, जिसे कौवे, गिद्ध और कुत्ते नोच नोच कर खाएँगे, जिससे लोगों को नसीहत होगी कि बादशाह की बात न मानने वालों की यह हालत होती है। धीर पिता के वीर पुत्र गोविंद सिंह सिर और समाचार पाकर उल्लास और उत्साह से भर उठे और दिल्ली की ओर हाथ उठाकर बोले, ए अनीति और अत्याचार की तस्वीर और धर्म के द्वेषी, सावधान हो जा। वक्त की मांग पूरी हो चुकी है। एक महान पुरुष पुरुष ने बलिदान दे दिया। अत्याचारों का घड़ा भर चुका है और अब देश धर्म के उद्धार का समय आ गया है। गुरु का एक बलिदान लाख लाख बलिदान बनकर फैलेगा। उनके रक्त की एक एक बूंद एक एक अंगार बनकर अत्याचार और अत्याचारी दोनों को जला डालेगी। अनंतर वह पाँच छह वर्ष का बाल योद्धा गुरु की मृत्यु से उदास खड़े सैकड़ों लोगों की ओर उन्मुख होकर बोला, यह दुख नहीं, हर्ष का दिन है। आज गुरु के बलिदान ने हमें शिक्षा दी है कि हम उनके पद चिन्हों पर चलकर देश और जाति की रक्षा करें। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सब और आप जैसे हजारों लाखों गुरु के बलिदान को सार्थक करने के लिए कटिबद्ध हो जाएँगे। और आज से मेरे पास आने वाला हर व्यक्ति अपने साथ एक हथियार लाएगा। लोहा लोहे से ही कटेगा, कांटा कांटे से ही निकलेगा और विष का उपचार विष ही माना गया है। अब धर्म की रक्षा शास्त्र से नहीं, शस्त्र से होगी। आज देश जाति के बच्चे बच्चे को एक वीर सिपाही बनना होगा। आज धर्म की रक्षा में मैं संत परंपरा की गद्दी पर होने पर स्वयं शस्त्र उठाता हूँ और सबको अनुमति और आज्ञा देता हूँ कि वे किसी भी जाति और किसी भी वर्ण के क्यों न हो, क्षात्र धर्म को अंगीकरण करे और अत्याचार के विरुद्ध हथियार उठाए। गुरु का शरीर दिल्ली के चौराहे पर पड़ा आप लोगों की भक्ति और साहस की प्रतीक्षा कर रहा है। क्या कोई उसको यहाँ लाकर अपनी धर्मनिष्ठा की परीक्षा देने के लिए अग्रसर होगा? अन्यथा पुत्र और शिष्य होने के नाते मैं तो उसे लाऊँगा ही। सारी सभा में उत्साह फैल गया और सैकड़ों एक साथ गुरु का शरीर लाने के लिए तैयार हो गए। तभी एक वृद्ध हाथ जोड़कर खड़ा हुआ और बोला, सारी सभा से और गुरु जी से मेरी अरदास है कि मैं एक नीच जाति का आदमी हूँ। यदि कोई हर्ज न समझा जाए तो गुरु का शरीर लाने की आज्ञा मुझे दे दी जाए। इस सेवा से मेरी कुछ करनी बन जाएगी।
गुरु गोविंद सिंह उस वृद्ध की बात सुनकर गदगद ही उठे और सोचने लगे, जहाँ समाज में नीच कहे जाने वाले लोग इस प्रकार धर्म की सेवा करने को तत्पर उठे हैं, वहाँ अब जाति के उद्धार में कोई संदेह नहीं रह जाता। वे सराहना करते हुए उस वृद्ध से बोले, भाई, उस अकाल पुरुष की दृष्टि में सब बराबर है, न कोई ऊंच है और न कोई नीच। और जब पाप और पुण्य का इतना बड़ा काम करने को तैयार है, तब अपने को नीच क्यों कहते हैं? नीच तो वह होता है जो संकट काल में देश धर्म की रक्षा करने से मुंह चुराता है। मैं आपके गुरु का शरीर लाने की अनुमति देता हूँ, खुशी से जाओ, भगवान आपकी सहायता करे। वह वृद्ध अपने पुत्र को लेकर दिल्ली की ओर चल दिया। दिल्ली की सीमा समीप आने पर पिता पुत्र को एक गाड़ीवान मिला। तीनों में बातें होने लगी। गाड़ीवान हिंदू था। उसे जब यह पता चला कि वे दोनों बाप बेटे आनंदपुर से आ रहे हैं, तब उसने गुरु गोविंद सिंह का समाचार पूछा तथा गुरु तेग बहादुर के बलिदान और औरंगजेब के अत्याचार की चर्चा की। बात करते समय गाड़ीवान का गला भराया। वह बोला, गुरु का शरीर चांदनी चौक के चौराहे पर पड़ा है। बादशाह ने उसे किसी को ले ही नहीं जाने देता है, जिससे उनकी विधि से अंत्येष्टि की जाए। अब तो यह सब देखा नहीं जाता। दसवें गुरुजी समर्थ हों और धर्म रक्षा का संग्राम छेड़े तो फिर अत्याचारी के विरुद्ध जमकर लोहा लिया जाए। मैं तो उस दिन की राह देख रहा हूँ कि कब धर्म जाति पर बलिदान होने का अवसर मिले। उन दोनों बाप बेटों को गाड़ीवान की बात सुनकर बड़ी खुशी हुई। उसने सोचा कि अब अत्याचार के विरुद्ध जन जन में रोष जाग उठा है। धर्म युद्ध के लिए लोग तैयार हो गए हैं, जल्द ही अत्याचार का अंत हो जाएगा। फिर बूढ़े ने दिल्ली आने का मंतव्य बतलाया। गाड़ीवान ने तुरंत कहा, अब मुझे और कहीं नहीं जाना है, आप लोगों के साथ सीधे दिल्ली को चलूंगा और आप लोगों के गुरु का शरीर लाने में सहायता करूंगा। पूरी दिल्ली मेरी देखी हुई है। वे तीनों सीधे चांदनी चौक की ओर चल दिए। अंधेरा हो चला था और संयोग से शव के प्रहरी उस समय वहां पर नहीं थे। तीनों ने तुरंत अवसर का लाभ उठाया और गुरु का शरीर गाड़ी में रखकर छिपा दिया। अब सोचा, यह गया कि गुरु के शरीर के स्थान पर कोई शरीर होना चाहिए, जिससे जब प्रहरी आए तो उन्हें कोई संदेह न हो, हम लोगों की खोज में दौड़ धूप न मच जाए, नहीं तो हम लोग आनंदपुर न पहुंच पाएंगे और शरीर के साथ गिरफ्तार कर लिए जाएंगे और तब इस प्रकार अपना उद्देश्य पूरा न हो सकेगा। इस विचार पर उन तीनों में से हर एक कहने लगा कि मुझे सिर काटकर गुरु के स्थान पर डाल दिया जाए।
इस पर दोनों बाप बेटों ने तो गाड़ीवान का बिल्कुल ही मना कर दिया और कहा, आपके लिए बलिदान के हज़ारों अवसर आएँगे, तब तक के लिए जीवित रहो और यथासंभव धर्म की रक्षा की भावना का प्रचार करते रहो। इसके बाद पिता पुत्र में विवाद छिड़ गया। पिता कहता था कि मुझे बलिदान किया जाए और पुत्र कहता था कि मुझे विलंब हो रहा है। प्रहरियों ने आ जाने का डर था। निदान पिता ने पुत्र को समझाया कि मेरा शरीर अब बुढ़ा हो गया है, कोई बड़ा सेवा नहीं कर सकता, तुम अभी जवान हो, आगे गुरु गोविंद सिंह के नेतृत्व में धर्म युद्ध छिड़ने वाला है, तुम जी भर उसमें भाग लेना, इस समय तो मेरा बलिदान ही उपयुक्त है। इतना कहकर बूढ़े ने तलवार से अपना सिर काट डाला और गुरु शरीर के स्थान पर लुढ़क गया। उन दोनों ने बुढ़े के शरीर को ढक कर दिया और उसका सिर गाड़ी में रखकर चल दिए। कुछ ही समय में सुरक्षित दिल्ली के बाहर निकल गए। आनंदपुर आकर पुत्र ने गुरु का शरीर गुरु गोविंद सिंह की भेंट कर दिया और अपने पिता के बलिदान की कथा बताई। गुरु गोविंद सिंह ने बुढ़े का सिर लेकर छाती से लगाया और कहा, जिस जाति में धर्म पर बलिदान हो जाने की इतनी गहरी भावना भर गई हो, वह बहुत दिनों तक पतित और पीड़ित नहीं रह सकती। उसके बाद गुरु गोविंद सिंह ने पिता और उस बलिदानी वृद्ध की यथोचित अंत्येष्टि कराई और पूरी तरह से अपने धर्म कर्तव्य में लग गए। पिता के अंतिम संस्कार से निवृत्त होकर गुरु गोविंद सिंह ने एक सभा बुलाई। यद्यपि उस समय उनकी आयु सात वर्ष की ही थी, किंतु सच्ची धार्मिकता और धर्म जाति की रक्षा की ज्वलंत भावना ने उनके अंदर अपूर्व शक्ति, शौर्य, प्रभाव तथा तेज भर दिया था। सत्य तथा सत्कर्मों का अवलंबन करने से मनुष्य की अंतरात्मा में प्रसुप्त शक्तियाँ स्वतः ही प्रबुद्ध हो उठती है। सभा का उद्बोधन करते हुए उन्होंने कहा, यह बात किसी से छिपी हुई नहीं है कि इस समय हिंदू धर्म पर संकट छाया हुआ है। यवन शासक उसको आमूल नष्ट कर देने पर तुले हैं। तलवार के बल पर शिखा और सूत्र उतारे जा रहे हैं। मंदिर, मठ और शिवालय तोड़े जा रहे हैं। गौओं का संहार किया जा रहा है। बहु बेटियों की लाज लूटी जा रही है। हिंदू राजा स्वार्थ, भोग विलास और पारस्परिक द्वेष से जर्जर हो रहे हैं। अपना जीवन सुखपूर्वक काटने के लिए न जाने कितने तो यौवन शासकों के तलवे चाट रहे हैं। ऐसे अंधकार की स्थिति में हिंदुओं को अपने अपने बहु बेटियों और अपने धर्म की रक्षा के लिए अपने पैरों पर खड़ा होना और अपनी भुजाओं पर भरोसा करना होगा। अब तक के शांतिपूर्ण बलिदान से यह बात सिद्ध हो चुकी है कि आतताई शासक प्रतिहिंसा रहित बलिदान को कोई भी महत्व नहीं देना चाहते। उनके हृदय में हिंदुओं का शांतिपूर्ण बलिदान दया के अंकुर नहीं उगा पाया। उनका हृदय ऊसर की तरह नीरस और कठोर है। उसमें किसी प्रकार की सदाशयता और कोमल भावना का अंकुरण नहीं हो सकता। हमारी शांति और निर्देश भावना को कायरता तथा मूर्खता समझा जा रहा है। इसलिए जरूरत है कि सठम प्रतिशाठ्यम की नीति अपनाई जाए और तलवार के विरुद्ध धर्म की रक्षा तलवार से ही की जाए। आज मेरे साथ मिलकर कौन यह प्रतिज्ञा करता है कि जब तक शरीर में एक भी श्वास आता जाता रहेगा, रक्त की एक भी बूंद बाकी रहेगी, तब तक धर्म की रक्षा के लिए युद्ध करते रहेंगे। गुरु गोविंद सिंह का वाक्य पूरा होते ही सभा में सैकड़ों तलवारें एक साथ म्यान से बाहर आकर चमक उठी। गुरु गोविंद सिंह ने सत श्री अकाल के उद्घोष के साथ फिर कहा, भाइयों, आज देश की जनशक्ति जागी है, लेकिन उस जगी हुई जनशक्ति को तन मन से संगठित होकर अजय बन जाना है और एक नारा, एक निशान और एक नेता को लेकर चलना है। यदि अपने उद्देश्य के प्रति हम सब एक निष्ठावान रहे तो निश्चय ही आतताइयों को परास्त कर उन्हें ठीक रास्ते पर आने के लिए विवश कर सकेंगे। इस प्रकार देखते ही देखते धर्मवीरों को एक विशाल संगठन बनकर खड़ा हो गया। अब संगठन का सूत्रपात कर देने के बाद गुरु गोविंद सिंह ने उसका मानसिक तथा बौद्धिक विकास करने के लिए शिक्षा प्रचार का कार्य शुरू किया। उसके लिए उन्होंने सैकड़ों विद्वानों तथा शिक्षकों को नियुक्त किया, जहां उन्होंने हिंदी, संस्कृत और फारसी आदि अनेक भाषाएं पढ़ी। वहां जनता को भी पढ़ने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने सैकड़ों अनुयायियों को विद्या अध्ययन के लिए काशी भेजा, जो वहां से विद्वान तथा धर्मज्ञ बनकर आए और जनता में शिक्षण का काम करने लगे। इसके अतिरिक्त जनता में धार्मिक प्रबोधन तथा उच्च आदर्श का जागरण करने के लिए उन्होंने जगह जगह रामायण, महाभारत तथा भागवत की कथाएं बिठाई और निरंतर उनका वाचन कराया। प्रशिक्षित पंडित जनता को भगवान राम, भगवान कृष्ण तथा अन्य महापुरुषों के चरित्र की व्याख्या करते हुए जनता को वैसा बनने की प्रेरणा देते। उन्होंने जनता में चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त तथा अशोक जैसे महान राजाओं के इतिहास का प्रचार किया और हतोत्साह हिंदू जाति को अपने अतीत गौरव का भान कराया, जिससे जाति को अपने विराट स्वरूप का ज्ञान हुआ और उसका दैन्य दूर होने लगा। गुरु गोविंद सिंह ने भगवती दुर्गा का विशाल यज्ञ आयोजित किया, जिसमें देश के बड़े बड़े पंडित तथा संभ्रांत लोगों को आमंत्रित कर उन्हें धर्म रक्षा के लिए निर्मित उनके संगठन को सहयोग करने की प्रेरणा दी। इस यज्ञ में लोगों ने गुरु गोविंद सिंह को लाखों का धन और हजारों घोड़े, अस्त्र, शस्त्र तथा प्रचुर युद्ध सामग्री भेंट की और आगे भविष्य में भी तन, मन, धन और जन से सहायता करने की प्रतिज्ञा की। यज्ञ पूरा करने पर गुरु गोविंद सिंह ने जन समूह के सम्मुख आकर कहा, अब आप लोग इस यज्ञ की अधिष्ठात्री देवी भगवती दुर्गा के दर्शन कर लीजिए। आज जिसकी उपासना करने से ही धर्म और जाति की रक्षा हो सकती है। इतना कहकर उन्होंने अपनी तलवार निकालकर चमकाई और फिर कहा, धर्म रक्षा में उठाई योद्धा की कृपाण ही भगवती दुर्गा का सच्चा स्वरूप होती है। सत्य की रक्षा और असत के विनाश के लिए उठाई हुई तलवार में भगवती की शक्ति और देवी का तेज समाहित हो जाता है। जो वीर पवित्रता के साथ इस शक्ति का प्रयोग करता है, वह इस जीवन में विजयी होता है और उत्सर्ग हो जाने के बाद परम धाम पाता है। इसलिए जब तक धर्म सुरक्षित नहीं हो जाता, देश से अनीति तथा अत्याचार का उन्मूलन नहीं हो जाता, तब तक आप सबको और अन्य सभी को इस साक्षात तलवार भवानी की उपासना करनी है। गुरु गोविंद सिंह के इस यज्ञ और उद्घोष ने जन जन के हृदय में वीरता, उत्साह और साहस का सागर लहरा दिया और सबने अपनी अपनी कृपाण निकालकर धर्म के नाम पर मर मिटने की प्रतिज्ञा की। धर्म अभियान प्रारंभ करने से पूर्व बुद्धिमान गुरु ने जन भावना को परख करने के विचार से सन 1755 के चैत्र मास में एक बड़ा विराट समारोह किया और उसमें सभी को भाग लेने के लिए आमंत्रित किया। उस उत्सव में हजारों लोग आए। गुरु गोविंद सिंह ने उनका आदर सत्कार किया और उनके भोजन तथा विश्राम निवास का समुचित प्रबंध किया। प्रमुख सभा के दिन गुरु गोविंद सिंह जन समुदाय के सम्मुख नंगी तलवार लिए हुए आए और बोले, भाइयों, आज देवी दुर्गा ने बलिदान मांगा है। क्या आप में से कोई ऐसा वीर है जो देवी की प्रसन्नता के लिए अपना सिर दे सके? सभा में कुछ देर तक सन्नाटा छाया रहा। गुरु ने फिर कहा, क्या देवी की मांग पूरी नहीं होगी? तभी एक तीस वर्षीय तरुण उठा और बोला, मैं अपना सिर देवी को भेंट करने के लिए तैयार हूँ। यह लाहौर के निवासी भाई दयाराम खत्री थे। गुरु गोविंद सिंह उन्हें एक बंद तंबू में ले गए और एक मुहूर्त में ही लोगों ने तंबू के बाहर रक्त की धारा बहते हुए देखी। गुरु गोविंद सिंह फिर हाथ में रक्त से सनी तलवार लेकर आए और बोले, देवी और बलिदान चाहती है, क्या दूसरा कोई व्यक्ति अपना सिर देने को तैयार है? तभी तैतीस वर्षीय दिल्ली निवासी भाई धर्मदास जाट ने आगे आकर सिर झुका दिया। गुरु उन्हें भी तंबू में ले गए और रक्त की दूसरी धार बहती दिखाई दी। तीसरी बार गुरु ने आकर फिर वही मांग की। अब की बार छत्तीस वर्षीय मोहचंद धोबी आ गए। गुरु उनको भी तंबू में ले गए और एक बार फिर तंबू से बाहर रक्त की धार बहती दिखलाई दी। इसी प्रकार गुरु गोविंद सिंह ने दो बार आकर बलिदान की मांग की और दोनों बार क्रम से सैतीस।
गुरु के प्रेरक वचन सुनकर हज़ारों की संख्या में लोग उनके सैनिक तथा सहायक बन गए। गुरु गोविंद सिंह सूर्य ग्रहण के मेले तक कुरुक्षेत्र में रुके और वहाँ प्रांत प्रांत से आए हुए लोगों को यही उपदेश तथा प्रेरणा देते रहे। कुरुक्षेत्र में मेले में आए न जाने कितने नौजवान उनकी धर्म सेना के स्वयं सैनिक और प्रचारक बन गए। इतने लोगों को वेतन तथा भोजन देने के लिए धर्म अनुयायियों ने बहुत साधन भी गुरु जी को भेंट किए। अनेक लोगों ने अपने उस धन से जो वे वहाँ दान पुण्य करने के लिए लाए थे, अस्त्र शस्त्रों का प्रबंध कर दिया। लोगों ने उस संकट काल में उस दान को किसी भी पुण्य से कम नहीं माना और न अपनी तीर्थ यात्रा की सार्थकता पर संदेह किया। इस प्रकार एक विशाल संगठन और देशव्यापनीय प्रचार करके और लोगों को उनका कर्तव्य तथा मार्ग बतलाकर गुरु गोविंद सिंह चमकौर होते हुए आनंद घटा गए। गुरु गोविंद सिंह का यह संगठन तथा प्रचार जब मुगल बादशाह औरंगज़ेब के कानों में गया तो उसका अस्तित्व कांप उठा। उसे अपना साम्राज्य तथा सिंहासन जाता हुआ दिखलाई देने लगा। उसकी रातों की नींद और दिन का चैन हराम हो गया। सुख, चैन, अन्यायी तथा अत्याचारी के कर्म में होता ही कहाँ है? उसकी अनीति उसके हृदय में सर्प की तरह बैठी हुई फुसका कर किया करती है, जिसका भय उसे बाहर अपने चारों तरफ़ दिखलाई देता रहता है। उसे सोते, जागते, स्वप्न और परिस्थितियों में अपना विनाश ही झांकता दृष्टिगोचर होता है। गुरु गोविंद सिंह का उद्देश्य उसका राज्य छीनकर अपना राज्य स्थापित करने का नहीं था। उनका ध्येय था उसका अत्याचार रोककर अपने हिंदू धर्म की रक्षा करना। वे एक संत थे और संत के कर्तव्य को भली प्रकार जानते थे। जिस धर्म के आधार पर संतत्व प्राप्त होता है और जिस संतत्व के आधार पर सामाजिक सम्मान उस संतत्व का मुकुट धारण करने वाला कोई संत यदि धर्म पर संकट देखकर चुप बैठा रहता है तो उसे संत नहीं, बल्कि आडंबरी या पाखंडी कहना होगा। इस अपवाद तथा अपपाप से गुरु गोविंद सिंह सावधान थे और इसीलिए उन्होंने माला रखकर कृपाण उठाई थी और वैसा करने के लिए ही अपने शिष्यों तथा अनुयायियों को भी प्रेरित किया था। अपने उद्देश्य की पूर्ति के बाद उन्हें कृपाण रखकर फिर उपासना में ही तल्लीन हो जाना था। उन्हें न औरंगज़ेब से शत्रुता थी और न उसके राज्य से। उन्हें क्षोभ था तो उसके अनीतिपूर्ण अत्याचार से। एक सच्चा वितराग संत किसी से शत्रुता क्यों रखेगा? तथापि वह संसार में किसी पर भी होते हुए अत्याचार को देख भी नहीं सकता। फिर इस समय तो अपने ही धर्म और अपनी ही जाति पर अत्याचार हो रहा था। अत्याचारों को करने से औरंगज़ेब का विवेक भ्रष्ट हो चुका था।
जहाँ उसे डरना चाहिए था अपनी अनीति, अपने पाप और अपने क्रूर कर्मों से, वहाँ वह भयभीत हो रहा था। उस संत से जो संसार में किसी से शत्रुता नहीं मानता और न किसी को कष्ट या हानि पहुंचाना चाहता है। अपना उत्पात और अत्याचार बंद कर देने से औरंगज़ेब सर्वथा निशंक हो सकता था, पर एक बार किया गया पाप सौ बार सिर पर सवार होकर अपना अनुगमन कराया करता है। किंतु औरंगज़ेब के सिर तो सैकड़ों पाप सवार थे, उसको भला यह सद्बुद्धि किस प्रकार प्राप्त हो सकती थी? अत्याचारी अनीति द्वारा ही किसी ने निस्तार पाने का प्रयत्न किया करता है। अस्तु, औरंगज़ेब पंजाब के धर्मद्रोही और देशघाती पहाड़ी राजाओं, सर हिंद के नवाब और सीमांत के शासकों का दल बनाकर एक लाख सेना के साथ गुरु गोविंद सिंह का अस्तित्व मिटाने के लिए आनंदगढ़ पर चढ़ाया। थोड़े से साथियों के साथ आनंदगढ़ के किले में ठहरे हुए गुरु पर एक लाख सैनिकों और सैकड़ों राजाओं तथा सामंतों के साथ चढ़ाना औरंगज़ेब के भय तथा कायरता का बहुत बड़ा प्रमाण था। किंतु धर्म का संबल लिए उन वीर पुरुष ने जरा भी चिंता न की और आतताइयों के विरुद्ध मोर्चा ले लिया। अपने साथियों द्वारा अल्पता की शंका प्रकट करने पर उन्होंने हंसकर कहा कि मनुष्य का सत साहस स्वयं में ही एक बड़ी सेना है। अपने अपने हृदयों को साहस के संभालो और धर्म की जय बोलकर शत्रुओं से टक्कर लो। सत्य तथा धर्म की विजय सदा ही होती रही और आज भी होगी और आगे भी होती रहेगी। एक पखवाड़े तक अपने नगण्य साथियों के साथ गुरु गोविंद सिंह ने उस आतताई टिड्डी दल से घोर संग्राम किया। एक के बदले मुगलों के सौ सौ सैनिक और सरदार मारे गए। गुरु गोविंद सिंह के धनुष से निकले बाण एक साथ अनेकों को धराशायी कर देते थे। धर्मवीरों ने दिन और रात युद्ध करके आर्य रक्त की विशेषता सिद्ध कर दी। मुगल सेना की एक बड़ी संख्या मारी गई। उसके जो सरदार थे वे भी मारे गए। वे तो मारे ही गए। शेष सरदारों की हिम्मत के पाँव भी उखड़ने लगे। तभी दैवयोग से किले की भोजन सामग्री समाप्त हो गई। कई दिन तक भूखे प्यासे रहकर युद्ध चलाया गया, पर अंत में शेष रहे चालीस सैनिकों की हिम्मत छूट गई। उन्होंने गुरु से कहा कि इस प्रकार भूखों मरने से अच्छा है कि एक साथ समुद्र में कूद पड़ा जाए और अपना बलिदान दे दिया जाए। गुरु गोविंद सिंह मुगलों की परिस्थिति समझ चुके थे। उन्होंने साथियों को समझाया कि मुगलों की हिम्मत अब उखड़ चुकी है।
एक दो दिन और धैर्य से काम लो, शत्रु भागने वाला ही है। किंतु वे सैनिक सब हिम्मत खो बैठे थे और रण में जाकर प्राण दे देने के लिए हट करने लगे। हताश होकर गुरु ने कहा, यदि आप लोग इस आड़े समय में मेरी नीति और मेरा साथ छोड़ना ही चाहते हैं तो छोड़ दीजिए, लेकिन मेरे संबंध से त्याग पत्र देते जाइए, जिससे मैं इस अपवाद से बच सकूं कि गोविंद सिंह ने स्थिति जानते हुए अपने साथियों को निश्चित मृत्यु के मुख झोंक दिया। हतबुद्धि सैनिकों ने त्याग पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए और अवसर पाकर शत्रु सेना को चीरते हुए आंधी वेग से निकल गए। अब आनंदगढ़ में रहना व्यर्थ समझकर एक रात गुरु गोविंद सिंह भी सहसा दुर्ग के बाहर अपने परिवार के साथ निकल पड़े। मुगलों ने बहुत प्रयत्न किया, पर उस धर्मात्मा की विकट मार से विमुख होकर उनको अथवा उनको के परिवार के किसी सदस्य को पकड़ सकने में सफल न हो सके। उस आपत्ति से वे सब निकल तो गए, लेकिन बिछुड़ गए। गुरु गोविंद सिंह अपने दो बड़े बेटों के साथ एक और जा पड़े। उनकी माता अपने दो छोटे पोतों के साथ एक और पत्नी एक और अकेली जा पड़ी। इस प्रकार बिछुड़कर गुरु गोविंद सिंह तो पुत्रों के साथ चमकौर जा पहुँचे। उनकी माता दोनों पोतों के साथ अपने रसोइये गंगू के अनुरोध पर उसके घर चली गई और पत्नी किसी प्रकार दिल्ली पहुंचकर एक भक्त के यहाँ प्रच्छन्न हो गई। चमकौर दुर्ग के बहुत ही थोड़े से सैनिक थे, साधन सामग्री भी नहीं के बराबर थी, तथापि गुरु ने हिम्मत से काम लिया और सारे लोगों में पीछा करती आ रही मुगल सेना से जूझने का उत्साह प्रेरित किया। सभी लोग सजग तथा सन्नद्ध होकर शत्रु की प्रतीक्षा करने लगे। कुछ ही समय में विशाल मुगल सेना ने आकर चारों ओर से चमकौर के दुर्ग को घेर लिया। सामग्री के अभाव में किले के भीतर रहकर युद्ध चला सकना संभव न था। अस्तु गुरु गोविंद सिंह ने कहा कि आप जो थोड़े से लोग हैं वे किले में इन बच्चों के साथ रहें और जब अवसर पाएं तो किसी सुरक्षित दिशा में निकल जाएं और जब तक यवनों का अत्याचार समाप्त न हो जाए तब तक धर्म युद्ध चलाते और दूसरों को चलाते रहने की प्रेरणा देते रहे। मैंने आज निश्चय कर लिया है कि अकेले ही जाकर शत्रु की सेना से लोहा लूंगा और धर्म पर बलिदान होकर अकाल पुरुष की गोद में चला जाऊंगा। मुझे स्पष्ट दिखलाई दे रहा है कि समय मेरा बलिदान चाहता है। आशा है उसकी मांग पूरी कर देने पर देश में पुनः धर्म रक्षा का ही वही ज्वार आएगा जो पिताजी के बलिदान से आया था। गुरु गोविंद सिंह का निश्चय सुनकर उनके दोनों पुत्र तथा साथी करुण हो उठे। उन्होंने प्रार्थना की, यदि समय बलिदान ही चाहता है तो पहले हम अपना बलिदान देंगे। आपका सुरक्षित रहना बहुत आवश्यक है। आप सुरक्षित रहेंगे तो न जाने कितने धर्म रक्षक वीर पैदा कर सकेंगे। आपके सहसा बलि हो जाने से देश के जागरण में निराशा आ जाएगी। यवनों का अन्याय कभी कम नहीं हुआ है। इस समय केवल आप ही देश के आशा के केंद्र बने हुए हैं। अन्याय के विरुद्ध देश में जन जागरण तथा संगठन का काम करने के लिए आपका जीवंत रहना नितांत आवश्यक है। साथियों की प्रार्थना सुनकर गुरु गोविंद सिंह सोच में पड़ गए और बोले, फिर भी तो मैं शत्रुओं से इस प्रकार कायरतापूर्वक घिरे रहना भी तो ठीक नहीं, उनकी रणलिप्सा भी पूरी करना आवश्यक है। इस समय मेरे सिवाय उनसे लोहा लेने के लिए जाने वाला कौन है? पिता की बात सुनकर उनके अठारह वर्षीय कुमार अजीत सिंह ने हाथ जोड़कर कहा, पिताजी, मेरे रहते हुए आपको इस प्रकार से निराश नहीं होना चाहिए। युद्ध के लिए मुझे आज्ञा दीजिए और देखिए कि मैं किस प्रकार आतताइयों के छक्के छुड़ाता हूँ। आप विश्वास रखिए, या तो मैं इस विशाल शत्रु सेना को मार काट कर विजय प्राप्त करूँगा अथवा अपना बलिदान देकर भारत माता का गौरव और अपना जीवन उज्जवल बना लूँगा। अजीत सिंह का उत्साह देखकर गुरु गोविंद सिंह हर्ष वो विभोर हो उठे। वे बोले, धन्य है पुत्र, जिस देश जाति में तुम जैसे बालक पैदा हो उसे अधिक दिनों तक तो कौन सता सकता है, लेकिन तुम भी बहुत छोटे हो। युद्ध में सो भी निश्चित मृत्यु के युद्ध में भेजना उचित नहीं लगता। हम सब साथ ही चलकर आज धर्म रक्षा में अपना अंतिम बलिदान देंगे। अजीत सिंह ने पुनः प्रार्थना की कि आपका सुरक्षित रहना बहुत आवश्यक है। बहुत सा कार्य करने के साथ ही आपको मेरे तीन भाइयों का पोषण तथा निर्माण करना है। अपने जीते जी मैं आपको असमय बलि पथ पर नहीं जाने दूँगा। आप मेरी आयु की ओर न देखें। अभिमन्यु केवल सोलह वर्ष का था, मेरी आयु तो अठारह वर्ष की है। मैं भी उसी देश, उसी आर्य जाति और उन्हीं वीर परंपराओं की एक कड़ी हूँ जिसके कि अभिमन्यु थे। आप मोह को छोड़कर युद्ध में जाने की मुझे आज्ञा दीजिए और उस सबको दोहरा देने दीजिए जो कुछ दुर्भेद चक्रव्यूह में वीर अभिमन्यु ने किया था।
गुरु गोविंद सिंह अपने हाथ से बेटे को कवच और झिलम पहनाया और अपने हाथ सिरोही देकर कहा, जा भारत माता के वीर सपूत, जा और रणांगन में अपने वंश, अपने धर्म और अपनी परंपराओं का परिचय दे। अजीत सिंह कतिपय सिख सैनिकों को लेकर किले से निकला और अकाल पुरुष की जय बोलकर बाज की तरह शत्रु सेना पर टूट पड़ा। उस धर्म प्राण बालक ने मुगल सेना को ऐसे काटना प्रारंभ किया जैसे किसान पक्के खेत को काट कर गिरा देते हैं। देखते ही देखते उसने बहुत से मुगल सरदारों को नरक के घाट लगा दिया और समुद्र की तरह उस विशाल सेना को विक्रांत मकर की तरह मथ कर फेंक दिया। गुरु गोविंद सिंह किले के ऊपर से अपने पुत्र का जौहर देकर पुलकित हो रहे थे। जब मुगल सरदारों ने देखा कि यह काल का कराल अंश बालक सेना को मत्थे डाल रहा है तो उन सैकड़ों ने एक साथ ही चारों ओर से उस वीर बालक को घेर लिया। उस पर एक साथ सैकड़ों तीर, सैकड़ों बर्छे, सैकड़ों तलवारें और सैकड़ों गोलियाँ बरसाने लगी। तब भी उस वीर ने संध्या होते होते हजारों को अपनी तलवार का विषैला पानी पिलाकर सदा के लिए सुला दिया। पश्चिम की ओर जाते भगवान भुवन भास्कर ने देखा कि उसकी किरण के समान ही प्रज्वलित एक नन्ही सी ज्योति शिखा उस शत्रु सेना के तमस में पूरे दिन दमकी और अस्त हो गई। गुरु गोविंद सिंह और उनके साथियों की आँखों में आँसू और मुख से धन्य धन्य के शब्द एक साथ निकल पड़े और वे नीचे उतर गए, किंतु वे आँसू शोक के नहीं, आनंद और गौरव के थे। दूसरे दिन प्रातःकाल गुरु गोविंद सिंह सोच रहे थे कि अब क्या किया जाए कि तब तक उनके पंद्रह वर्षीय पुत्र जोरावर सिंह ने आकर प्रार्थना की, पिताजी, मुझे भी भाई की तरह युद्ध में जाने की आज्ञा दीजिए, मैं भी उनका अनुसरण करूँगा। आज का दिन मेरे बलिदान का दिन है। गुरु गोविंद सिंह उसकी भोली सूरत देखकर चिंता में पड़ गए। तभी बालक ने फिर कहा, मालूम होता है आप मुझे इस पुण्य बलिदान से वंचित कर देने की सोच रहे हैं। यदि आपने ऐसे किया तो मैं यही समझूँगा कि पिता ने न्याय नहीं किया और मेरी वीरता पर अविश्वास रखा। भाई को धर्म पर बलिदान हो जाने का अवसर देकर यदि आप मुझे वंचित करेंगे तो मेरी दृष्टि में आप पक्षपाती ठहरेंगे। मेरी प्रार्थना है कि आज आप मुझे युद्ध में जाने की आज्ञा दें। पिता ने कहा, पर बेटे, तुम अभी पंद्रह साल के ही हो। ऐसी कमाई में पिता का वाक्य पूरा भी न हो पाया कि जोरावर सिंह ने तत्काल कहा, पिताजी, गोरा बादल तो केवल ग्यारह बारह वर्ष के ही थे। छोटे की बात सुनकर गुरु गोविंद सिंह को सहसा हँसी आ गई और उन्होंने यह कहते हुए कि जा वीर, तू भी जा, मुझे क्या अधिकार है कि मैं किसी वीर को उसके अविष्ट पक्ष से रोक सकूँ।
कवच और झिलम पहनाकर विदा कर दिया। नादान बच्चे को युद्ध में आया देखकर अपनी अपनी प्रवृत्ति के अनुसार बहुतों को बहुत हँसी आ गई तो बहुतों की तलवारें शर्म से नीचे हो गई और बहुत क्रूर आतताई उस पर आक्रमण करने को दौड़ पड़े। युद्ध हुआ और तीन पहर तक शत्रुओं का विनाश करने के बाद वह बाल वीर भी सहसा सैकड़ों सरदारों द्वारा चारों तरफ़ से घेर लिया गया। उसकी एक भुजा कट गई और एक पैर भी जाता रहा। फिर भी वह घोड़े पर सवार उन अत्याचारी शत्रुओं से लोहा लेता रहा। पर अंत में जब उसके शरीर में एक साथ कई गोलियाँ लग गई, तब वह वीर सत श्री अकाल के ब्रह्म घोष के साथ गिरकर सदा सर्वदा के लिए अमर हो गया। गुरु गोविंद सिंह ने एक उच्छ्वास भरा और किले से नीचे उतर गए। पुत्रों का बलिदान देकर गुरु गोविंद सिंह एक योजना बनाकर आधी रात के घोर अंधकार में अपने शेष साथियों के साथ किले से निकलकर एक और चल पड़े। उनके साथी ठीक दूसरी ओर यह कहते हुए दौड़ पड़े कि गोविंद सिंह भाग रहा रहा है, गोविंद सिंह भाग जा रहा है, दौड़ो पकड़ो। मुगलों ने समझा था कि उनके साथी चिल्ला रहे हैं। सब के सब उसी दिशा में दौड़ पड़े। दूसरी दिशा में जिधर गोविंद सिंह जा रहे थे, किसी का ध्यान भी न गया। गुरु गोविंद सिंह इस योजना के अनुसार सुरक्षित निकल गए, पर पता चलने पर वे सिख सैनिक मुगलों के द्वारा टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। चमकौर से चलकर जिस समय पर गुरु गोविंद सिंह अकेले पैदल ही जंगलों, पहाड़ों, नदी नालों तथा आपत्तियों को पार करते हुए मालवा की ओर जा रहे थे, उस समय आनंदगढ़ से गुरु के शिष्यत्व के त्याग पत्र देकर गए वे चालीस सैनिक अपने अपने घेरों घर पहुँचे। लोगों ने उनका और गुरु गोविंद सिंह का समाचार पूछा। जब पता चला कि यह कायर आपत्ति में गुरु का साथ छोड़कर चले आए हैं तो उनके घर की स्त्रियों तक के उन्हें धिकारा और कहा कि इस प्रकार धर्म से मुँह तोड़कर और गुरु का साथ छोड़कर तुम्हें शर्म नहीं आई। जिस मौत से डरकर तुम घर भाग आए हो, यहाँ क्या बच जाओगे? बल्कि यहाँ तो बिस्तर पर पड़कर और भी निष्कृष्ट मौत मरोगे। यदि धर्म में प्राण दिए होते तो निश्चय ही स्वर्ग के अधिकारी बनते। इस प्रकार वे जिधर जाते, उन्हें धिकार और लांछन का पात्र बनना पड़ता था। उन्हें अपनी स्थिति तथा भूल का आभास हुआ और तुरंत ही गुरु की खोज करते हुए घरों से चल दिए।
इधर विश्वासघाती गंगू रसोइयों की अक्ल पर पत्थर पड़ गए। वह पापी अपने घर में आश्रय लिए गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों तथा माता से घात करने की सोचने लगा। उसका मन उसकी उन जेवरात तथा जवाहरात की पिटारी पर ललचा उठा, जो आपातकाल के लिए माताजी अपने साथ ले आई थी। एक दिन उसने वह पेटी गायब ही कर दी और ज़ाहिर कर दिया कि चोरी हो गई है, पर उसका पापी मन आश्वस्त न हो सका। उसे डर था कि माता ने उसकी यह चाल समझ ली है। निदान उसने उन्हें समाप्त कर देने की ठानी, किंतु उसे उन सिंह संतानों और सिंह जननी पर हाथ उठाने की हिम्मत ही न पड़ी। उसी लोभी ने सोचा कि यदि उन सबको सरहिंद के सिपाहियों द्वारा गिरफ़्तार करा दूँ तो यह पेटी तो मेरी ही हो जाएगी। साथ में नवाब की तरफ़ से भी मैं, मुझे बहुत सा इनाम मिलेगा और एक दिन उसने वैसा ही किया। नवाब सरहिंद के पास जाकर उसे गुरु गोविंद सिंह की माता और उनके पुत्रों की खबर दे दी। वे सब गिरफ़्तार कर लिए गए। पर जब गंगू ने नवाब से इनाम के लिए प्रार्थना की तो उसने यह कहकर उसे जल्लादों के सुपुर्द कर दिया कि इस कौमी गद्दार को भी ले जाकर कुत्ते की मौत मार डालो। जल्लाद उस विश्वासघाती को ले गए और उसके टुकड़े टुकड़े करके चील कौवे को खिला दिए। एक देशद्रोही विश्वासघाती का जो अंत होना चाहिए, वही गंगू रसोईया का हुआ। मालवा की ओर खुले रास्ते से जाना निरापद नहीं था। जगह जगह हर शत्रु के सैनिक उनकी खोज में घूम रहे थे। इसीलिए गुरु गोविंद सिंह जंगली रास्तों से झाड़ झंखाड़ों को पार करते हुए और वृक्षों के नीचे रात बिताते हुए यात्रा कर रहे थे। इस यात्रा में उनके पास न घोड़ा था और न कोई साथी। इस आपत्तिपूर्ण एकाकी स्थिति में वे यदा कदा नियति चक्र की गति पर विचार करने लगते। वे सोचते, मनुष्य जीवन में सफलता, असफलता, आशा, निराशा, संपत्ति, विपत्ति का उसी प्रकार साथ है जिस प्रकार दिन और रात का। वह दिन अभी दूर नहीं गया है कि जब मेरे साथ हज़ारों लोग थे। मेरे एक संकेत पर लोग प्राण हथेली पर रखकर युद्ध में ऐसे चल देते थे, मानो किसी उत्सव में भाग लेने जा रहे हो। मेरे एक एक शब्द से लोगों की प्रेरणा मिलती थी और लोग मेरे बतलाए पथ पर चल पड़ते थे। मेरा एक परिवार था, माता, पत्नी और चार बेटे। दो तो मेरे देखते देखते युद्ध देव की भेंट चढ़ गए। दो का पता नहीं कहाँ भटक रहे होंगे, कौन जाने वे जीवित होंगे भी या आतताइयों ने उन्हें कहीं पाकर शहीद कर दिया होगा।
मेरी माता जिनकी मैं पूजा किया करता था, न जाने कहाँ ठोकरें खा रही होंगी। पत्नी जिसका आजीवन साथ निभाने के लिए मैं वचनबद्ध था, नियति चक्र के वेग में पकड़कर न जाने कहाँ पहुँची होगी। मैं एकाकी इस जंगल में भटक रहा हूँ। यह विषम तथा दुखद स्थिति जिसे लोग दुर्भाग्य अथवा दुर्विपाक समझकर खीन, दुखी और निराश होने लगते हैं, यथार्थ में मनुष्य की सहनशीलता, धीरता और कर्तव्य निष्ठा की परीक्षा कसौटी हुआ करती है। शिथिल संकल्प के लोग ऐसी दशा में घबरा कर निराश हो जाते हैं और प्रायः कर्तव्य से विमुख हो जाते हैं। कर्तव्य बड़ा कठोर होता है। उसके निर्वाह के लिए कभी कभी मनुष्य को संसार के सारे संबंधों और सारी संपदाओं से विमुख होना पड़ता है। आज वही कसौटी मेरे सामने उपस्थित है, किंतु अपनी धर्मनिष्ठा के बल पर मुझे पूर्ण विश्वास है कि मैं इस कठोर अग्नि परीक्षा को दे सकूँगा और उसमें उत्तीर्ण भी होऊँगा। जो धीर पुरुष धर्म का साथ नहीं छोड़ता, धर्म उसे हर आपत्ति से पार लगा देता है। धर्म में जीवन है, प्राण है, गुरु, बंधु और सखा है। मैं उसे नहीं छोड़ सकता और उस कर्तव्य से भी विमुख नहीं हो सकता जिसे मैंने ठीक समझकर ग्रहण किया है। इसके लिए चाहे मुझे इससे भी अधिक विपत्तियों में से गुजरना पड़े। विचार श्रृंखला के टूटने पर गुरु गोविंद सिंह ने देखा कि वे एक गाँव में आ गए हैं। उन्हें शंका हुई कि कहीं शत्रुओं के हाथ में न पड़ जाऊँ। उस गाँव का नाम मचबाड़ा था। वहाँ के दो पठानों ने गुरु जी को देख और पहचान लिया। वे पास आए और प्रणाम करके बोले, महाराज, अब आप आगे न जाएँ। चारों ओर मुगलों की सेना पड़ी हुई है और बड़ी तत्परता से आपकी खोज की जा रही है। यद्यपि हम मुसलमान हैं, फिर भी आपके शुभचिंतक हैं। हम जानते हैं कि आप हिंदू मुसलमान का सवाल लेकर नहीं लड़ रहे हैं, आप तो अन्याय के विरुद्ध संघर्ष कर रहे हैं। आपने न्याय के लिए अपनी संपत्ति और अपने परिवार तक को बलिदान कर दिया है। यह बात किसी से छिपी नहीं है। आतताई और अन्यायी, चाहे वह हिंदू हो या मुसलमान, असामाजिक ही होता है। उसका विरोध होना ही चाहिए और उस विरोध में हर आदमी शामिल होना चाहिए।
चाहे वह हिंदू हो या मुसलमान, जो न्याय के लिए लड़ रहा हो, अन्याय को मिटाने के लिए संघर्ष कर रहा हो, उसका साथ सबको देना ही चाहिए। हम आपकी और कोई सेवा तो नहीं कर सकते, यहाँ से सुरक्षित ज़रूर निकाल देंगे। उन पठानों का व्यवहार देखकर गुरु गोविंद सिंह सोच उठे, यह एक मुसलमान है जो आपत्तिग्रस्त अन्य धर्मावलंबी की सहायता करना चाहते हैं और एक वे मुसलमान है जो निर्बलों तथा निरपराधियों को अत्याचार करते हैं। अच्छा बुरा होना हिंदू या मुसलमान होने पर निर्भर नहीं, बल्कि यह मनुष्य को अपनी प्रवृत्तियों के अनुसार एक स्वभाव होता है। उन पठानों ने गुरु जी को मुसलमान मौलवियों के वेश में अपने कंधों पर चढ़ाकर खतरे से बाहर निकाल दिया। गुरु गोविंद सिंह धनाली ग्राम होते हुए रायगढ़ पहुँच गए। रायगढ़ में गुरु का आगमन सुनकर फिर लोग अस्त्र शस्त्र लेकर उनके पास एकत्र होने लगे और युद्ध की तैयारियाँ करने लगे। जिस समय गुरु गोविंद सिंह रायगढ़ में पुनः युद्ध की तैयारी कर रहे थे, उस समय नवाब सरहिंद उनके दोनों नन्हे बालकों को मुसलमान बनाने का प्रयत्न कर रहा था। उसने उन्हें अपने सामने पेश कराया और कहा, तुम दोनों बड़े प्यारे बच्चे हो। माना कि तुम मुसलमानों के दुश्मन गुरु गोविंद सिंह के लड़के हो, तब भी हम तुम्हारी छोटी उम्र को देखकर माफ कर देंगे। तुम दोनों मुसलमान हो जाओ, हम तुम्हारी शादियाँ शाहजादियों से करा देंगे और जागीर बख्श देंगे। सुख चैन की जिंदगी काटना। उन सात और नौ साल के सिंह बच्चों ने तुरंत उत्तर दिया कि नवाब, ऐसी बात मुँह से मत निकालो, कहीं अपना धर्म छोड़कर दूसरों का धर्म ग्रहण किया जाता है। धर्म के मूल्य पर सुख चैन की कामना करने वाले कायर नरक के कीड़े बनते हैं। जिसके कुल ने अपने धर्म की रक्षा में सर्वस्व बलिदान कर दिया है, वे मुसलमान हो जाएँगे। ऐसी आशा आपने किस भ्रम से बना ली? नवाब ने उन्हें धमकाया, मरवा डालने की धमकी दी, पर वे दोनों अपने धर्म पर पर्वत की तरह अटल बने रहे। उनकी निर्भीकता, दृढ़ता और धर्मनिष्ठा देखकर नवाब सरहिंद जल भूनकर खाक हो गया। उसने दरबार को संबोधित करके कहा कि आप लोग बताएँ कि इन काफिर शापोलों को क्या सजा दी जाए। दरबार के हर विवेकशील व्यक्ति ने यह कहा कि यह तो अभी बच्चे हैं, निरपराध है, इनके कोई भी सजा न दी जानी चाहिए। ये रहम और मोहब्बत के हकदार है, इन्हें माफ़ किया जाए और रिहा कर दिया जाए। किंतु धर्मांध नवाब को उनकी राय पसंद नहीं आई। वह तो उन्हें मुसलमान बनाने का प्रण लेने पर उतारू था। उसने फिर उनसे मुसलमान हो जाने के लिए कहा, पर जब वे किसी प्रकार न माने तो उसने उन्हें किले की दीवार में चुनवा देने का हुक्म दिया। उन वीर बालकों को दीवार में चुनवाई शुरू हो गई। नवाब सरहिंद खड़ा खड़ा यह पाप देखता रहा। बीच में उसने फिर कहा, लड़कों, अगर अब भी तुम मुसलमान होना मंजूर कर लो तो सीने तक आई यह दीवार अब भी तोड़ी जा सकती है, नहीं तो यह पूरी कर दी जाएगी और तुम उसमें दब कर मर जाओगे। बच्चों ने मुस्कुराते हुए फिर उत्तर दिया, नवाब, ज़ुबान बंद करो। इस प्रकार धर्म पर बलिदान हो जाने से बढ़कर ज़िंदगी का और क्या महत्व हो सकता है? दीवार आगे बढ़ी और छोटे भाई की आँखों तक जा पहुँची। यह देखकर बड़े भाई जुझार सिंह की आँखों में आँसू आ गए। नवाब समझा, शायद बालकों का धैर्य और साहस जाता रहा है। वे मौत को मुख के पास देखकर डर गए। वह बोला, अब भी समय है, यदि मुसलमान हो जाओ तो अपने प्राण बचा सकते हो। बड़े भाई ने तुरंत उत्तर दिया, जीवन तो नश्वर है, उसे तो एक दिन नष्ट ही होना है। उसकी लालच में आकर धर्म से च्युत होने का क्या अर्थ? तब तुम्हारे आँखों में आँसू क्यों? नवाब ने फिर पूछा। जुझार सिंह ने कहा, संसार में पहले मैं आया, देश धर्म पर पहले मुझे बलिदान होना चाहिए था, किंतु देख रहा हूँ कि यह गौरव मेरा छोटा भाई लिए जा रहा है। इसी दुख से मेरी आँखें गीली हो गई है। बच्चे की बात सुनकर सभी के मस्तक आदर में नत हो गए, किंतु नवाब सरहिंद तो अपने सिर कलंक लेना ही चाहता था। उसने अंतिम ईंटें रखने का आदेश दिया और इधर जल्लाद ईंटें रखने का उपक्रम कर रहा था और इधर यह पवित्र वाणी गूंज रही थी। वांसांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णान्यानि संयाति नवानि देहि। दीवार पूरी हो गई और गुरु गोविंद सिंह के वे दोनों नैनिहाल सदा सर्वदा के लिए उसमें समाहित हो गए, किंतु तब भी चलते समय लोग दूर तक उस बलि समाधि से निकलती हुई ओम ओम की प्रणव प्रतिध्वनि सुनते ही रहे।
रायकोट में अपने दोनों छोटे पुत्रों के बलिदान का समाचार पाकर गुरु गोविंद सिंह हर्ष से गदगद हो उठे। उनकी आँखों में आनंद की अश्रुधारा बह चली। वे बोले, जिस पवित्र धर्म पर ऐसे ऐसे बच्चे स्वाभिमान पूर्वक अपना बलिदान देने लगेंगे, उस धर्म को संसार में कौन मिटा सकता है? जल्द ही अत्याचारियों का अंत होगा और देश के सुदिन फिर लौटेंगे। रायकोट के संगठन करते हुए जिस समय गुरु गोविंद सिंह नांदेड़ पहुँचे, उस समय उन्हें पता चला कि यहाँ पर एक बड़ा वीर वैरागी रहता है, किंतु कतिपय कारणों से उसे वैराग्य हो गया और वह तरुण अवस्था में ही संन्यास लेकर वनवासी हो गया है। गुरुजी तुरंत उसके पास पहुँचे और बोले, वैरागी, क्या तुम्हें देश धर्म पर छाई हुई आपत्ति का आभास नहीं होता? संत का कर्तव्य तो पीड़ितों का कष्ट दूर करना है, परंतु तुम ऐसे संत हो कि जिस समय देश धर्म को तुम्हारी सेवाओं की आवश्यकता है, उस समय तुम एकांत सेवन करते हुए वन में बैठे हुए हो। केवल भजन से ही किसी का मुक्ति नहीं मिलती, इसके लिए संसार में सत्कर्म भी करने होते हैं। जिस समय समाज पर आपत्ति के बादल बरस रहे हो, उस समय केवल अपनी मुक्ति के लिए ही समाज से दूर रहकर प्रयत्न करया करना घोर स्वार्थ है। इसका प्रतिपादन करने से मनुष्य को मुक्ति नहीं मिल सकती। आज की सच्ची साधना देश धर्म के लिए लड़ते लड़ते मर जाना है। इसीलिए उठो और देश धर्म के प्रति अपने वास्तविक कर्तव्य का पालन करो। गुरु गोविंद सिंह के प्रेरणा से भरे वचन सुनकर वह वैरागी जो बंदा के नाम से प्रसिद्ध था, उठा और गुरु से शस्त्र लेकर पंजाब की ओर चल दिया। पंजाब में उसने धर्मसेना का संगठन किया और पंजाब में धर्म युद्ध की दुंदुभी बजा दी। बड़ा भयंकर युद्ध हुआ। इस युद्ध में बंदा और उसके साथियों की विजय हुई। सरहिंद की नवाब और सेना मारी गई। बंदा ने पंजाब का पूरा प्रदेश जीतकर उस पर हिंदू धर्म का झंडा फहरा दिया और इस प्रकार एक वीर ने अपने साथियों के सहयोग से सदियों से चला रहा मुसलमान शासन को पंजाब से उखाड़ फेंका। गुरु गोविंद सिंह को जब इस विजय पता लगा तो वे बड़े प्रसन्न हुए और लोगों से कहने लगे, अब लोगों को और भी संगठित और सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि सरहिंद की पराजय से खिन्न होकर दिल्ली का बादशाह और पंजाब के आसपास के यवन शासक मिलकर पंजाब में अंकुरित स्वतंत्रता के पौधे को उखाड़ फेंकने का प्रयत्न अवश्य करेंगे। गुरु गोविंद सिंह का अनुमान ठीक ही निकला। दिल्ली के बादशाह औरंगजेब ने तीस चालीस हजार सेना और उसके नायक अब्दुल समद खां को पंजाब में संगठन तथा वीर बंदा को मिटा डालने के लिए भेजा। अब्दुल सम्मद ने पंजाब के आसपास के यवन शासकों को संगठित किया और कई लाख सेना लेकर बंदा पर आक्रमण कर दिया। वीर बंदा बैरागी ने भी वहां के हिंदू राजाओं को संगठित किया, किंतु वे तो सदा विलास की नालियों में पड़े देश धर्म को भूले हुए थे। वीर बंदा बैरागी उस विशाल भववाहिनी में घिर गया। उसकी सेना तथा खाद्य सामग्री कम हो गई, भूखों मरने की स्थिति हो गई। विवश होकर उसने अपने शेष साथियों को लेकर शत्रु से जूझ जाना ही ठीक समझा। निदान वह अपने बचे हुए थोड़े से साथियों को लेकर यवनों की विशाल सेना में घुस गया और ऐसा भयंकर युद्ध किया कि उनके छक्के छूट गए। किंतु अंत में एक एक साथी के मर जाने पर वह वीर भी बंदी हो गया। वीर बंदा वैरागी को गिरफ्तार करके दिल्ली लाया गया। औरंगजेब ने उनके सामने मुसलमान हो जाने का प्रस्ताव रखा। उसने उसके प्रस्ताव घृणा प्रकट करते हुए कहा, ना समझ बादशाह, तुम प्राणों का भय दिखलाकर एक धर्मवीर को उसके धर्म से विचलित नहीं कर सकते। औरंगजेब ने बंदा के शरीर की बोटी बोटी गर्म चिमड़ों से बाहर निकलवा ली, यहाँ तक कि उसकी हड्डियों का ढांचा मात्र शेष रह गया, किंतु वह अपने धर्म से न तो विचलित हुआ और न उसने हा भरी। अंत में वह हंसता हंसता सत श्री अकाल का घोष करते हुए भूमि पर गिरकर स्वर्ग सिधार गया। गुरु गोविंद सिंह उन दिनों गोदावरी के तट पर नगीना नाम का एक घाट बनवा रहे थे। दिन भर उस काम में व्यस्त रहकर वे सायंकाल प्रार्थना कराते और लोगों को संगठन तथा बलिदान का उपदेश दिया करते थे। उन दिनों उनके पास उनके अनेक मुसलमान शिष्य भी रहते थे, किंतु उन मुसलमान भक्तों में एक शत्रु भी छिपा हुआ था। उसका नाम अत्ताउल्ला खां था। उसका पिता पैदे खां एक युद्ध में गुरु जी के हाथ से मारा गया था। उसके अनाथ पुत्र को गुरुजी आश्रय में रखकर पाल लिया था, किंतु उनकी यही दया और शत्रु के पुत्र के साथ की गई मानवता उनके अंत का कारण बन गई। दुष्ट अत्ताउल्ला खां हर समय इस घात में रहता था कि कब गुरुजी के अकेले में असावधान पाए और मार डाले। निदान एक दिन उसने पलंग पर सोते हुए गुरुजी की कोख में छुरा भोंक दिया।
गुरुजी तत्काल सजग होकर उठ बैठे और वहीं कटार निकालकर भागते हुए विश्वासघाती को फेंक कर मारी। वह कटार उसकी पीठ में घुस गई। अत्ताउल्ला खां ने तुरंत गिर कर ढेर हो गया। गुरु के घाव पर टांके लगा दिए गए। सायंकाल उन्होंने प्रार्थना सभा में लोगों को बतलाया कि मेरी इस घटना से शिक्षा लेकर हर सज्जन व्यक्ति के यह नियम बना लेना चाहिए कि यदि शत्रु पक्ष की निराश्रय की स्थिति में सहायता भी करनी हो तो उसे अपने निकट न रखना चाहिए और सदा उससे सावधान ही रहना चाहिए, क्योंकि कभी कभी असावधान परोपकार भी अनर्थ का कारण बन जाता है। तभी औरंगज़ेब मर गया और बहादुर शाह ने धार्मिक अत्याचार बंद कर गुरु से संधि कर ली। उसने गुरु जी की सेवा में बहुत से अस्त्र शस्त्र तथा धन भेजा। उसी के साथ एक ऐसी कमान भेजी जो सामान्यतः लोगों से उठती भी न थी, पर गुरू गोविंद सिंह ने उसे बलपूर्वक झुकाकर चढ़ा दिया। इसी क्रिया में उनके जख्म के टांके टूट गए और रक्त की धारा बह चली। गुरू गोविंद सिंह चार पाई पर पड़ गए। उनके घाव के रक्त प्रवाह को रोकने के लिए बहुत प्रयत्न किया गया, पर वह न रुका और उसी से कार्तिक संवत सत्रह सौ पैंसठ में उनका स्वर्गवास हो गया।